इस वक्त कांग्रेस के जो हालात हैं उसे देखकर सारे कांग्रेसियों के माथे पर चिंता की लकीर देखी जा रही है। पार्टी में फिर से कैसे जान फूकी जाए इसको लेकर अब रणनीति बनाई जा रही है। खुद सीएम अशोक गहलोत दिल्ली पहुंच चुके हैं। सोनिया गांधी से कई मुद्दों पर चर्चा होगी, जिसमें तय होगा कि कांग्रेस पार्टी को फिर से ज़्यादा एक्टिव कैसे किया जाए। गहलोत और सोनिया गांधी के बीच कांग्रेस में प्रशांत किशोर की एंट्री, राजस्थान में कांग्रेस के प्रशिक्षण शिविर और राज्यसभा चुनाव पर चर्चा होगी। प्रदेश की चारों ही सीटों पर काबिज बीजेपी की राज्यसभा सांसद का कार्यकाल खत्म होने वाला है।
मौजूदा वक्त में कांग्रेस की जो हालत है उसे लेकर राजस्थान में चौदह मई से सोलह मई तक प्रस्तावित कांग्रेस के चिंतन शिविर को लेकर सीएम अशोक गहलोत सोनिया गांधी के साथ एक बैठक कर रहे हैं। कांग्रेस अध्यक्ष सोनिया गांधी, पार्टी के राष्ट्रीय संगठन महामंत्री के सी वेणुगोपाल और कांग्रेस के पूर्व राष्ट्रीय अध्यक्ष राहुल गांधी से भी गहलोत की मुलाकात तय है। पार्टी का चिंतन शिविर जयपुर में हो या फिर उदयपुर में आयोजित करवाया जाए, इस पर भी चर्चा होनी है। सोनिया गांधी की मुहर लगते ही चिंतन शिविर को लेकर तैयारियां तेज कर दी जाएंगी। कांग्रेस पार्टी का एक धड़ा जहां कांग्रेस चिंतन शिविर उदयपुर में कराए जाने के पक्ष में है, तो वहीं कई वरिष्ठ नेता ये शिविर जयपुर में आयोजित करवाने के पक्ष में हैं। उदयपुर में ये चिंतन शिविर आयोजित करने की मांग के पीछे एक वजह यह भी है कि इसी साल नवंबर में गुजरात में विधानसभा के चुनाव होने हैं और उदयपुर गुजरात से सटा हुआ है। ऐसे में पार्टी का थिंक टैंक मानता है कि अगर उदयपुर में कांग्रेस का चिंतन शिविर आयोजित होता है तो गुजरात कांग्रेस के कार्यकर्ताओं में इससे जोश आएगा। इससे पहले साल दो हज़ार तेरह में जयपुर में चिंतन शिविर आयोजित हो चुका है। तब केंद्र में यू पी ए की ही सरकार थी। इस बार आयोजित होने वाले चिंतन शिविर में चर्चा चौदह से सोलह मई तक होनी है, जिसमें पांच राज्यों में हुई पार्टी की हार, संगठन चुनाव के साथ ही इसी साल होने वाले गुजरात और हिमाचल प्रदेश विधानसभा चुनाव को लेकर भी रणनीति बनाई जाएगी। अप्रैल से अगस्त के बीच यू पी, राजस्थान, पंजाब, बिहार, उत्तराखंड समेत कई राज्यों से कुल मिलाकर सत्तर राज्यसभा सीटों पर चुनाव होने हैं, जिस पर भी चिंतन शिविर में गहन मंथन होगा। इसके अलावा महंगाई और बेरोजगारी समेत कई मुद्दों पर भी इस शिविर में चर्चा हो सकती है।
उधर गहलोत दिल्ली में सोनिया गांधी के साथ चिंतन शिविर पर बात करने पहुंचे हैं, तो राजस्थान में सचिन पायलट भी एक्टिव दिखाई दे रहे हैं। कल भरतपुर में सचिन पायलट ने कांग्रेस के चिंतन शिविर पर अपनी प्रतिक्रिया दी। सचिन पायलट ने एक बड़ा बयान देकर सबको चौंका दिया है कि पायलट ने कहा कि इस बार वो पुरानी प्रथा को तोड़ देंगे। पायलट का कहने का मतलब ये था कि प्रदेश में एक बार कांग्रेस तो एक बार बीजेपी की सरकार बनने वाली परंपरा को तोड़ा जाएगा, लेकिन पायलट के समर्थक इस बयान का कुछ और ही मतलब निकाल रहे हैं।
सचिन पायलट कांग्रेस में क्या हैसियत रखते हैं, ये बात सबको पता है। पायलट के समर्थक उन्हें काफी वक्त से मुख्यमंत्री बनाने की मांग करते आए हैं। हो सकता है इस बार राजस्थान में विधानसभा चुनाव से पहले सचिन पायलट को फिर से कोई बड़ी जिम्मेदारी दी जाए, ताकि वो फिर से उसी जोश के साथ चुनावी मैदान में कार्यकर्ताओं का उत्साह बढ़ा सकें, जैसा कि उन्होंने पिछले विधानसभा चुनाव में किया था।
अब अशोक गहलोत दिल्ली में हैं तो इसको लेकर प्रदेश में यही चर्चा हो रही है कि कहीं ना कहीं गहलोत जी फिर से अपनी कुर्सी सुरक्षित करने की सिफारिश लेकर तो नहीं गए। फिलहाल जो भी है, इतना तो तय है कि इस बार विधानसभा चुनावों से पहले ही सचिन पायलट का कद बढ़ना तय है।